ही अब्रीवान विल्कम बैक टू मैं चैनल हूप यौल आ डूइंगे अबसल्यूटली फाइन आज के हमारी रेसिपी है स्टाफट अनियन पकोड़ा जिसको हम अनियन स्टाफ करके फिर उपर से कोट करेंगे बेसन से तो बहुत ही डिलिशेस सी रेसिपी है बहुत इजी रे यह थोड़े से रफली क्रश्ट कैश्यू काजू 20-25 क्यासपस किश्मिश इससे काफी अच्छा टीस्ट आता है थोड़ा सा रफली क्रश्ट धनिया लिया है एक टेबिल स्पून एक टीस्पून सौफ की लिया है आदा टीस्पून जीरा और यह हमारे कुछ मसाले तो हमने लिया है यह गरम मसाला आमचूर पाउडर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर आप चाहें तो हरी मिर्च टाल सकते हैं और या फिर रेगुलर मिर्च टाल सकते हैं यह हमारा नमक और हमारी हल्दी तो यह हमारे बेसिक इंग्रीडियन्स है हमारी स्टफिंग के लिए तो अभी चलिए पहले स्टफिंग रेडी करेंगे और जब तक यह थंडी होगी फिर हम अपनी प्याज को रेडी करेंगे तो चलिए अपनी स्टफिंग प्रेपेर करते हैं पहले तो यह मैंने पैन लिया इसमें हम एक टी स्पून टेल डालेंगे तो यह थे अपनी स्टफिंग अच्छे से बने ही नहीं बट बहुत जादा नहीं रखने है एक तो अंदर बहुत जादा ओईली हो जाएगा दूसरा फटने लग जाता है तो अभी जैसे हमारा तेल गरम होगा इसमें डालेंगे हम जीरा और जैसे ही थोड़ा सा जीरा पकेगा इसमें डाल देते हैं अपनी स्टफ दोनों चीजों को थोड़ा सा पकाएंगे और फिर हम अपना धनिया डालेंगे तो हलका सा जैसे ही देखिए आपको कलर चेंज होने लग गया है सौफ का हमारे का इसमें डाल देते हैं हमारा धनिया जो हमने कोटा हुआ था तो हमें एकदम finely chopped नहीं लेना है इन चीजों में थोड़ा सा दर्दरा पिसा हुआ धनिया का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और especially किशमिश और काजु जब आप डालते हैं तो उसके साथ बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इनका तो यह देखिए अभी इसमें बहुत अच्छी सी खुश्बू आने लगी और आपको कलर भी दिख रहा होगा चेंज हो चुक है अब इसमें अपने काजु डालेंगे ताकि काजु थोदे से क्रंची से रहें अदरवाइस बहुत सौगी से हो जाएंगे अगर आप उनको थोदा सा नटी सा करके नहीं डालेंगे थोदा सा क्रंच आना चाहना चाहिए उसमें तो यह मैंने अपने काजू डाल दी हैं और इसमें डाल देंगे अपनी किश्मिश हलका सा इन दोनों चीजों को इसके साथ रोस्ट कर लेंगे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है हमें हल्का सा रोस्ट करना है और उसके बाद हम अपने बाकी इंग्रीडियन्स इसके अज़ेंदर डाल देंगे तो अलू को आप मैश करके रखिए और इसमें हम डाल देंगे अलू ग्रेंट नहीं करना है मैश करा हुआ ही डालने हैं हमें क्योंकि थोड़ा सा अलू का पीसिस, मोटे थोड़े पीसिस और थोड़ा मैश किया हुआ, सारा मिक्स आना चाहिए, अदर्वाइस बहुत जादा गीला सा हो जाएगा हमारा स्टफिंग जो है, तो अभी ये सारे मसाले मैंने डालती है, मैंन तो इसको एक मिनिट ऐसे ही चलाते हुआ, अच्छे से मिक्स करेंगे, और जब तक ये ठंडा होगा, अपने प्यास रेड़ी करेंगे, तो अभी मैं इसको ये तियार हो चुकी है, बिलकुल हमारी स्टफिंग, मैं इसको एक प्लेट में निकाल देते हूँ, और इसको उने देते हैं ठंडा, तब तक अपने पकोडी की बाकी प्रेपरेशन्स कर लेते हैं, तो इसको मैं निकाल देते हूँ, ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है, अभी इसको उने देते हैं ठंडा, और जब तक अपने प्यास और बेसन रेड़ी कर लेते हैं, तो इसको रखते ह तो ये मैंने 6 प्याज ली हैं ये पूरी प्याज यूज नहीं होगी अगर आपको पसंद है तो आप अपनी स्टफिंग में इसका बाकी का प्याज को पहले रेडी कर लीजे और इसका जो बाकी का बचा हुआ हिस्सा निकलेगा मैं अभी आपको दिखाऊंगी वो आप डालो कोई सबजी वबजी बनाएंगे उसमें उसको यूज कर लीजेगा अदर्वाइस अगर आप चाहते हैं तो आप उसमें ढाल सकते और आप स्टफिंग में हरा दन्या और जो अपनी हरी मिर्च वगेरा भी डाल सकते हैं आगर आप को पसंद है तो मैं नहीं डाल रहू और जितने मोटे shells आप निकाल सकते होते हैं निकाल दीजे बाकी जो पतले बचे हुए pieces हैं ये दिख रहे हैं आपको इनको रख लीजे साइड में और ऐसे करके सारे प्याजों को हम ये shells निकाल लेंगे उपर का हिस्सा एक एक निकाल लेंगे दो-दो और बाकी का आप के हिसाब से पूरा इसमें फिल हो जाना चाहिए नौ लेट्स प्रिपेर आर बेसन कोटिंग के लिए तो एक कप मैंने बेसन लिया है इसमें डालेंगे salt to taste थोड़ा सा धनिया पाउडर थोड़ा सा हल्दी पाउडर थोड़ा सा लालमिर्च पाउडर और एक चमच तेल थो लग जाता है instead of yellow तो वो पकोड़े का color अजीब सा हो जाता है अगर आपको चाहिए तो आप वो डाल सकते है क्रिस्पी करने के लिए otherwise oil से काफी अच्छा हो जाता है तो I would suggest कि आप तेली डालो अब इसका एक थिक सा बैटर बनाएंगे बैटर बनाते टाइम अगर आपको consistency नहीं समझ में आ रही है कि कितना थिक रखना चाहिए तो आप क्या कीजिए प्यास का एक शेल लेकर इसमें dip करके देख लीजिए अगर उसके उपर बेसन रुक रहा है तो ठीक है अगर नहीं रुक रहा है अगर पतला हो गया है या बहुत जादा गाधा आपको लग रहा ह गाधा लग रहा है तो थोदा पानी और डाल लीजिए और जादा पतला लग रहा है तो एक चमच ब्रेट चमच बेसन और डालके उसको गाधा कर लीजिए बढ़ आपके प्यास के उपर बेसन रुकना चाहिए ताकि वो अच्छे से कोट करें तो अभी हमारा बेसन भी तय कि प्यास सेपरेट हो जाएंगे एक दूसरे से तो इसको ऐसे फिल करके दूसरी प्यास को इसके अंदर अच्छे से हम दबा देंगे तो यह बंद हो जाएगा बहुत अच्छे से यह देखिए ऐसे फिर यह खुलेगा नहीं तो ऐसे करके सारी प्यासों को हम फिल कर लेंग तो ध्यान रखिएगा एक बड़ा और एक थोड़ा सा छोटा शेल उससे अंदर का जैसे हम सबसे उपर वाला लेते और एक दूसरा ले लेंगे उससे थोड़ा सा जो छोटा वाला था वो पहले वाला वो तो ऐसे करके सारी प्याजों को फिल कर लेते हैं तो ध्यान रखिए थोड़ा सा प्रेस कर दीचे ताकि वो अंदर चला जाए और अच्छे से बंद हो जाए ताकि जब आप पकवादा बनाएं तो वो अच्छे से उसके अंदर उसको कोट करके रखे पकलके रखे और फटे ने तो अभी यह देखी हैं हमारे सारे प्याज फिल होके रेडी है और यह सिर्फ एक पीस बचा होगा था बाकी स्टाफिंग भी पूरी होगी और हमारे छे प्याज पूरे हो गए तो यह रेडी है चलिए अब बेसन से कोट करते और इनको फ्राई करते है तो तेल एकदम से और फिर डाल दीजे और कुछ सेकिंद्स के लिए बिलकुल टच नहीं करना है जब यह अपनी शेप होल्ड कर लेंगे उसके बाद हम टच करेंगे अदरवाइस क्या होता है या तो बहुत जादा एक दूसरे चिपक जाता है या फिर आपके जो जहर है यह इसी में बेसन अब आराम से मेडियम टू लो फ्लेम पे पकने दीजे जब तक अच्छे क्रिस्पी और गॉल्डन ब्राउन कलर नहीं हो जाता तब तक तो अभी आपको दिख रहा है कलर कितना प्यारा कलर आया है तो आई वूड सजेस्ट कि आप बेकिंग सोड़ा अगरा कुछ मन बहुत क्रिस्पी बनेंगे बहुत अच्छे बनेंगे और यह देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं और बहुत है डिलिश्यस बने है साथ में हरी मिर्च जरूर लीजएगा काफी अच्छी लगती है मैंने अंदर स्टफिंग में नहीं डाली क्योंकि नहीं पसंद होती है स मैं आप लोग को से मिलते हुए अगले वीडियो में तिल देन बबाए टेकर दो नोट फोगेट तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब और यह दो चेक आट मैं इंस्टेरम पेज लिंक इस इन देस्क्रिप्षिंट बोग सी वे सूपर सून बाइबाए